गाइस अगर आपके फ़ोन में इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे लिखा रहता है प्रोसेस सिस्टम it's responding, तो इस तरीके से अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम आती है तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। और दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे लिखा रहता है प्रोसेस it's responding. तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है जब भी आपको ये प्रॉब्लम आती है तो। तो स्विच ऑफ करने के बाद दोस्तों जब आपका फ़ोन ऑन होगा तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। बट अगर बार बार ये प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है। अब यहाँ पे आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक कर लेनी है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर की ओर सर्च का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिस्टम लिख के सर्च करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एंड्रॉयड सिस्टम करके एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पे क्लिक करनी है। अब यहाँ पे आपको क्लियर कैचे कर लेनी है। तो जैसे ही आप क्लियर कैचे करेंगे तो गाइज़ आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। आपको बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी आप अपने फ़ोन में। और अगर आपको फिर भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप सभी लोग मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, फिर गाइज़ मैं आपको उसका सॉल्यूशन बता दूंगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।